हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल yahoo baba पे। ये हमारा advance javascript से रिलेटेड सेवन tutorial है और इस कोर्स में हम ऑब्जेक्ट लिटरल्स के बारे में सीखने वाले हैं। देखिए, javascript के बिगनर कोर्स के अंदर मैंने आपको बताया था कि ऑब्जेक्ट्स क्या होते हैं, इसको हम कैसे क्रिएट करते हैं और इसको हम रीड कैसे करते हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं ऊपर आई बटन पर उसका एक लिंक दे दूंगा, जहां से जाके आप वो वीडियो देख सकते हैं। अब जो हमने बिगनर कोर्स के अंदर ऑब्जेक्ट बनाने देखे थे, javascript के es6 version के अंदर उसके शॉर्टकट्स आ गए हैं, मतलब कि es6 version के अंदर उसका जो सिंटेक्स है उसको छोटा कर दिया गया है। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको चार पांच अलग-अलग एग्जांपल्स दिखाने वाला हूँ कि कैसे es6 version के अंदर ऑब्जेक्ट के सिंटेक्स को छोटा कर दिया गया है। तो सबसे पहला एग्जांपल देखते हैं। मान लीजिए मेरे पास एक वेरिएबल है नेम नाम से और उसके अंदर मैंने एक स्ट्रिंग वैल्यू स्टोर कर दी। अब मैं इस नेम नाम के वेरिएबल को अपने ऑब्जेक्ट के अंदर यूज करना चाहता हूँ एज ए वैल्यू। तो देखिए, मैंने एक ऑब्जेक्ट बनाया ओबीजे नाम से और यहाँ पर एक प्रॉपर्टी ले ली नेम नाम से और उसकी वैल्यू में क्या दे दिया, वही नेम वेरिएबल जो मैंने ऊपर डिक्लेयर किया है। तो ये जो तरीका था ये पुराना तरीका है es6 version से पहले का। तो अब इसके अंदर अब शॉर्टकट क्या है, देखिए अगर आपको मालूम है कि आपके वेरिएबल का नेम और आपकी प्रॉपर्टी का नेम दोनों ही सेम होने वाले हैं, तो उसके लिए आपको सिंपली क्या करना है, आपको यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है और उसके अंदर सिर्फ एक ही बार अपनी प्रॉपर्टी का नेम लेना है। जैसे मैंने यहाँ ले लिया नेम, क्योंकि आपकी वैल्यू का नाम भी नेम है, मतलब कि जो यहाँ पर आपने वेरिएबल लिया था नेम, उसका नेम और यहाँ पर प्रॉपर्टी का नेम दोनों ही सेम है, तो आप सिर्फ एक ही बार लिख सकते हैं। तो ये शुरू करते हैं प्रैक्टिकल और मैं आपको दिखाता हूँ कि इसको हम एक्चुअल लाइफ में कैसे यूज कर सकते हैं। इसके बाद हम और भी एग्जाम्पल्स देखेंगे। यहाँ देखिए वेब एडिटर के अंदर मैंने अपनी एक फाइल बना ली है जिसका नाम मैंने रखा है object literals dot H T M L. अब यहाँ पर मैंने दो अलग-अलग से वेरिएबल बनाए हैं, नेम नाम से और कोर्स नाम से, जिसके अंदर दो अलग-अलग स्ट्रिंग वैल्यूज आ रही हैं। अब इन दोनों वेरिएबल्स को मैंने यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट नाम का एक ऑब्जेक्ट बनाया है जिसके अंदर मैंने यहाँ पर प्रॉपर्टी का नेम लिया नेम और कोर्स, और इसकी वैल्यू में मैंने वेरिएबल को यूज कर लिया, ये देखिए नेम और कोर्स। तो ये हमारा पुराना तरीका है। मैं इससे पहले आपको प्रिंट करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैं कंसोल के अंदर इसे प्रिंट कर देता हूँ, कंसोल डॉट लॉग, और इसके अंदर मैं सीधा से ऑब्जेक्ट को प्रिंट करता हूँ। ये देखिए, तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और ये देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा ऑब्जेक्ट क्रिएट हो चुका है। ये देखिए इसके अंदर बेसिकली हमारे पास दो वैल्यूज है, एक है नेम नाम से और एक है कोर्स नाम से, जिसके अंदर उसकी वैल्यू भी दिखा रहा है जो हमने वेरिएबल के अंदर स्टोर कराई थी। अब यहाँ पे मैं आपको javascript के es6 version के अंदर जो इसका शॉर्टकट आया उसको दिखाता हूँ। तो देखिए अगर दोनों का नेम सेम है, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं प्रॉपर्टी और उसकी वैल्यू का नाम सेम ही है, तो यहाँ से मैं एक को रिमूव कर देता हूँ कुछ इस तरीके से, और यहाँ पर भी सेम है तो इस केस में भी मैं इसको रिमूव कर देता हूँ। ये देखिए अब ये क्या करेगा, नेम नाम की प्रॉपर्टी बना लेगा और उसके अंदर जो वैल्यू आएगी वो भी वेरिएबल नेम से ही आएगी। इसी तरह कोर्स के केस में भी ऐसी हो जाएगा। यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया और ये देखिए यहाँ पर ऑटोमेटिकली दो कीज बन चुकी हैं, नेम और कोर्स, और उसकी रिस्पेक्टिवली वैल्यूज भी आ रही है। तो ये था ऑब्जेक्ट लिटरल्स का पहला एग्जाम्पल जो मैंने अभी आपको दिखाया। यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा कि अगर ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टी का नेम और उसके अंदर जो असाइन होने वाला वेरिएबल है उसकी नेम जो है, दोनों का नेम अगर सेम है तो आप सिंपली एक ही बार ले सकते हैं उसका नेम, आपको कॉलन लगा के दोबारा से वेरिएबल का नेम लिखने की जरूरत नहीं है। अब इसके बाद मैं आपको एक दूसरा एग्जांपल दिखाता हूँ जो ऑब्जेक्ट लिटरल्स का ही है। मान लीजिए यहाँ पर मेरे पास एक वेरिएबल है एन और उसके अंदर मैंने एक वैल्यू स्टोर करा दी नेम नाम से, जो कि एक स्ट्रिंग वैल्यू है। अब इस एन को मैं वेरिएबल के अंदर यूज करना चाहता हूँ एज ए प्रॉपर्टी, कुछ इस तरीके से। ये देखिए मैंने यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट बना लिया और इसके अंदर मैं क्या करता हूँ, एक प्रॉपर्टी ले लेता हूँ और प्रॉपर्टी की जगह पे मैं यहाँ पर जो नेम आता है यहाँ पर मैं वेरिएबल का नेम यूज करना चाहता हूँ। तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पर मैं लगा सकता हूँ स्क्वेयर ब्रेसेस और उसके अंदर मैं कोई भी वैल्यू दे सकता हूँ, बेशक वो स्ट्रिंग वैल्यू हो या न्यूमेरिक वैल्यू। तो जो ये नया तरीका है यह है es6 version में, और मैं इस वैल्यू को कंप्यूटेड भी कर सकता हूँ, मतलब कि इसके अंदर अर्थमेटिक ऑपरेशंस को यूज करके भी एक स्ट्रिंग वैल्यू को ऐड कर सकता हूँ। ये सभी मैं आपको अभी प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ। अब यहाँ पर देखिए मैंने एडिटर को ओपन कर लिया है। अब मैंने यहाँ पर क्या किया, बेसिकली एक वेरिएबल लिया एन नाम से और उसके अंदर एक वैल्यू स्टोर करा दी नेम। अभी इस नेम नाम का ही मैं यहाँ पर ऑब्जेक्ट के अंदर एक प्रॉपर्टी लेना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पर नेम नहीं लिखूंगा, जस्ट मैं उसका वेरिएबल का नेम यूज करना चाहता हूँ। तो उसके करने के लिए मेरे को यहाँ पे स्क्वेयर ब्रेसेस लगानी है और उसके अंदर ही मेरे को उसका नाम देना है वेरिएबल का नेम, जो कि हमारे केस में है एन। और यहाँ पर मैं कॉलन लगाता हूँ उसकी वैल्यू को असाइन करने के लिए और यहाँ पर मैं उसको एक वैल्यू भी दे देता हूँ, ये देखिए। और इसी के साथ में मैं एक प्रॉपर्टी और ले लेता हूँ, जैसे मान लीजिए कोर्स, और इसको भी एक स्ट्रिंग वैल्यू दे देता हूँ बीटेक। तो देखिए हमारा जो ऑब्जेक्ट है उसके अंदर बेसिकली दो प्रॉपर्टीज हैं, एक है एन नाम से जिसके अंदर वैल्यू आ जाएगी नेम, और एक है कोर्स। अब मैं इसको आपको कंसोल में प्रिंट करके दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ पर हमारे पास वैल्यू आ चुकी है, आप देख रहे हैं ये एक ऑब्जेक्ट बन चुका है और इसके अंदर दो कीज आ रही हैं। देखिए यहाँ पर आ गया नेम, मैंने जबकि लिया क्या था यहाँ पे एन, तो एन के अंदर जो वैल्यू थी वो थी नेम, उसको मैंने यहाँ पर ले लिया और उसकी वैल्यू भी दिखा रहा है yahoo baba. अगर मैं नेम की वैल्यू को डायरेक्ट देखना चाहता हूँ वो भी मैं देख सकता हूँ। मैं आपको दिखाता हूँ, मैं इसको डुप्लीकेट कर लेता हूँ। यहाँ पर ऑब्जेक्ट का नेम ओबीजे और साथ में मैं लिख लेता हूँ जैसे नेम, और यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया और ये देखिए यहाँ पर इसकी वैल्यू भी दिखा रहा है yahoo baba. तो इस तरह हम डायरेक्टली भी असेस कर सकते हैं नेम नाम की प्रॉपर्टी को। बेशक हमने यहाँ पर वेरिएबल लिया है और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इस प्रॉपर्टी के नेम को हम यहाँ पर एज ए कंप्यूटेड भी कर सकते हैं, मतलब कि इसके अंदर अर्थमेटिक ऑपरेशन को यूज करके भी यहाँ पर प्रॉपर्टी का नेम चेंज कर सकते हैं। मैं आपको करके दिखाता हूँ। मान लीजिए मैं यहाँ पर जो एन है उसके अंदर एक वैल्यू डाल देता हूँ स्टूडेंट।
ये एक स्ट्रिंग वैल्यू है स्टूडेंट। अब यहाँ पर हमारा जो प्रॉपर्टी का नेम है वो बन गया स्टूडेंट, मगर मैं यहाँ पर उसका नेम जैसे रखना चाहता हूँ स्टूडेंट नेम, तो देखिए यहाँ पर मैंने प्लस का साइन लगाया, मतलब कि कॉन्कैटिनेशन का साइन, और उसी के साथ में मैं यहाँ पर इन्वर्टेड कोड के अंदर देता हूँ नेम नेम। तो अब हमारी प्रॉपर्टी का जो नेम बन जाएगा वो बन जाएगा स्टूडेंट नेम। तो यहाँ पर मैं इस वाली लाइन को तो बंद कर देता हूँ और आपको सेव करके दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पर जो हमारा ऑब्जेक्ट क्रिएट हुआ है उसके अंदर जो प्रॉपर्टी का नेम बन गया वो बन गया स्टूडेंट नेम। तो आप देख रहे हैं कि हमने यहाँ पर दो अलग अलग स्ट्रिंग को कॉन्कैट करके भी एक नया नेम क्रिएट कर दिया। तो ये सिर्फ पॉसिबल हो सकता है जावास्क्रिप्ट के वर्जन es6 में। और इसी कंप्यूटेड वैल्यू को इस ऑब्जेक्ट के अंदर कहीं पर भी एक मेथड बना के यूज़ करना चाहूँ वो भी मैं कर सकता हूँ। ये देखिए मैं इसी के अंदर एक फंक्शन क्रिएट कर लेता हूँ और उसका नाम जैसे देता हूँ डिटेल। ये देखिए, और यहाँ पर मैंने एक फंक्शन क्रिएट कर लिया और इस फंक्शन के अंदर मैं यहाँ पर इन दोनों वैल्यूज़ को शो करना चाहता हूँ जैसे, तो उसके लिए देखिए मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, रिटर्न कर देता हूँ और यहाँ पर ले लेता हूँ बैकटिक कोड। ये देखिए, और इसके अंदर इन दोनों वैल्यूज़ के साथ एक मैसेज भी शो करूँगा। तो सबसे पहले मैं स्टूडेंट नेम की वैल्यू शो कर देता हूँ। तो देखिए उसके लिए मैं यहाँ पर लूँगा डॉलर करली ब्रेसेस, क्योंकि मेरे को वेरिएबल की वैल्यू शो करनी है और कौन सा वेरिएबल है जो इस ऑब्जेक्ट के अंदर बना हुआ है, तो उसके लिए मेरे को यहाँ पे लेना है दिस डॉट स्टूडेंट नेम. ये देखिए, तो ये हमारा हो गया पहली प्रॉपर्टी का नेम इज स्टूडेंट ऑफ, और यहाँ पर ले लेता हूँ दूसरी प्रॉपर्टी का नेम। तो दूसरी प्रॉपर्टी हमारी कोर्स, तो उसके लिए मैं ले लूँगा दिस डॉट कोर्स. ये देखिए, तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया और ये देखिए यहाँ पर हमारा फंक्शन बन चुका है। अब इस फंक्शन को भी मैं आपको कॉल करके दिखाता हूँ। तो उसके लिए देखिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं ले लेता हूँ ऑब्जेक्ट डॉट डिटेल। ये देखिए, अब यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया और ये देखिए जैसे ही मैंने इस फंक्शन को कॉल किया जो ऑब्जेक्ट के अंदर क्रिएटेड है, तो इसने मेरे को एक वैल्यू रिटर्न कर दी जिसको मैंने यहाँ पे शो किया, Yahoo Baba is a student of BTech. तो ये पूरी की पूरी जो स्टेटमेंट है इसने हमारे को रिटर्न कर दी। तो आप देख रहे हैं जो ये कंप्यूटेड नेम था उसको भी मैं यहाँ पर किसी भी मेथड के अंदर यूज कर सकता हूँ। तो ये था हमारा सेकंड एग्जाम्पल object literals का। अब इसके बाद यहाँ पे देखिए ऑब्जेक्ट लिटरल्स का थर्ड एग्जाम्पल। जैसा कि भी आपने देखा कि हमने एक ऑब्जेक्ट बनाया था, उसके अंदर अलग अलग प्रॉपर्टीज ली हैं और उसके अंदर एक फंक्शन बनाया। जैसे कि मैं यहाँ पर आपको एक एग्जांपल दिखा रहा हूँ, एक नेम नाम की प्रॉपर्टी है जिसके अंदर एक स्ट्रिंग वैल्यू आ रही है और इस नेम नाम की प्रॉपर्टी को शो करने के लिए मैंने एक शो नाम से एक फंक्शन बनाया जिसके अंदर कंसोल के अंदर इस नेम को प्रिंट कर दिया। तो ये तो हमारा पुराना तरीका है इस तरह फंक्शन बनाने का। तो अब जावास्क्रिप्ट के es6 वर्जन के अंदर इसका एक शॉर्ट फॉर्म भी आ चुका है कुछ इस तरीके से। यहाँ देखिए, अब जो हम यहाँ पर लिखते थे कॉलन लगा के फंक्शन, ये लिखने की हमारे को ज़रूरत नहीं है। जो भी हमारे फंक्शन का नेम है, जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं शो, उसके बाद आपको सीधा ही लगा देनी है यहाँ पर राउंड ब्रेसेस। और मान लीजिए अगर हमारे फंक्शन के अंदर कोई पैरामीटर भी पास हो रहा है तो आर्ग्यूमेंट के लिए हमें यहाँ पर कोई वेरिएबल भी ले सकते हैं इन राउंड ब्रेसेस के अंदर। तो ये इसका भी मैं आपको एक प्रैक्टिकल दिखा देता हूँ।
तो देखिए जैसे अभी हमने यहाँ पर एक डिटेल नाम का एक फंक्शन बनाया था जो हमारे को एक रिटर्न वैल्यू कर रहा था कोई एक मैसेज, तो इस फंक्शन को अब हम छोटा भी कर सकते हैं। तो उसके लिए हमारे को यहाँ पे फंक्शन नहीं लिखना और ना ही लगाना ये कॉलन, तो इसको मैं अब रिमूव कर देता हूँ। अब सिर्फ आपको जो फंक्शन का नेम है, जो भी आप नेम लेना चाहते हैं, उसके बाद सीधा ही आपको लगा देनी है राउंड ब्रेसेस, जैसे मैंने यहाँ पे लगा दी। अब जब मैं इस फाइल को सेव करूँगा तो जो ये फंक्शन हम कॉल कर रहे थे ये बिल्कुल इसी तरीके से कॉल हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया और ये देखिए हमारी यहाँ पर फंक्शन जो है प्रॉपरली कॉल हो चुका है। और यहाँ पर जो हमने ये फंक्शन को कॉल किए इसको भी हम एक छोटे तरीके से लिख सकते हैं। उसके लिए देखिए हमें यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पर हमारे को ये डॉट नहीं लगानी है, जो हमारे फंक्शन का नेम है उसको हमें ले लेना है स्क्वेयर ब्रेसेस के अंदर, कुछ इस तरीके से, ये देखिए। और यहाँ पर जो ये हमारी वैल्यू है इसको ले लेना है कोट्स के अंदर। तो मैं यहाँ पर ले लेता हूँ सिंगल कोट, आप डबल भी ले सकते हैं। और उस स्क्वेयर ब्रेसेस के बाद ही आपको लगानी है यहाँ पर राउंड ब्रेसेस। तो ये एक नया तरीका है जो ES6 version के अंदर आया। ये भी बिल्कुल फंक्शन कॉल करेगा जैसे हम पहले करते थे। तो यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया और ये देखिए हमारा फंक्शन अभी भी कॉल हो रहा है। और मान लीजिए अगर आप फंक्शन के अंदर कोई स्पेस देना चाहते हैं तो वो भी दे सकते हैं। तो देखिए उसको अगर आपने देना है, कुछ नेम आप इस तरीके से लेना चाहते हैं डिटेल शो, तो बेसिकली ऐसे नहीं ले सकते। अगर आपको ऐसे नेम के बीच में स्पेस देनी है तो यहाँ पर आपको इसको कोट्स के अंदर लेना पड़ेगा। ये देखिए कुछ इस तरीके से। और जब भी न्यू वे से इसे कॉल करना है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर भी डिटेल के बाद मैं यहाँ पर इसका स्पेस देके जो रिमेनिंग नेम है शो उसको मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ। ये देखिए कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और ये देखिए हमारा फंक्शन अभी भी कॉल हो रहा है। तो आपने देखा कि हम javascript के ES6 version के अंदर फंक्शन को जो हमने ना यहाँ पर डिक्लेयर किया उसको कैसे छोटा कर सकते हैं। हमें यहाँ पर फंक्शन लिखने की ज़रूरत नहीं है। और जब भी हम इसे कॉल करेंगे तो ये एक नया तरीका है जब हम यहाँ पर स्क्वेयर ब्रेसेस लगा सकते हैं और जो भी प्रॉपर्टी का नेम है, मतलब कि फंक्शन का नेम है, उसको कोट्स के अंदर दे सकते हैं। फंक्शन के नेम के अंदर बेशक यहाँ पर स्पेसेस भी हों तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बस हमारे को यहाँ पर उसका नेम जो है कोट्स के अंदर लेना है। अब इसके बाद मैं आपको एक लास्ट एग्जांपल दिखाता हूँ ऑब्जेक्ट लिटरल्स का। उसके अंदर मैं यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट नहीं क्रिएट करने वाला, मैं यहाँ पर एक फंक्शन बनाता हूँ, पहले आपको दिखाता हूँ, और उस फंक्शन के अंदर जो हम वैल्यू रिटर्न करेंगे वो एज ए ऑब्जेक्ट करेंगे। तो वो हम कैसे कर सकते हैं वो भी मैं अभी आपको दिखाता हूँ। तो मान लीजिए मेरे पास यहाँ पे दो वेरिएबल्स हैं, एक है यहाँ पर नेम नाम से और उसकी मैं एक वैल्यू दे देता हूँ जैसे yahoo baba, और ये लाइन को डुप्लीकेट कर लेता हूँ और यहाँ पर एक वेरिएबल और ले लेता हूँ कोर्स नाम से और इसके अंदर एक वैल्यू दे देता हूँ जैसे बीटेक। अब मैं इसकी बात क्या करता हूँ, यहाँ पर एक फंक्शन बनाता हूँ और उसका नाम जैसे ले लेता हूँ स्टूडेंट।
तो ये मेरा फ़ंक्शन हो गया जिसको एज ए आर्गूमेंट मैं यहाँ पर दो वैल्यूज़ भेजने वाला हूँ। एक है नेम, तो मैंने एक वेरिएबल ले लिया नेम, और एक है कोर्स। ये देखिए, अब जो ये फ़ंक्शन है बेसिकली मेरे को रिटर्न क्या करेगा, जब भी मैं इसे कॉल करूँगा ये एक ऑब्जेक्ट को रिटर्न करेगा। तो उसके लिए देखिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं रिटर्न करता हूँ एक ऑब्जेक्ट। तो उसके लिए मेरे को यहाँ पे ले लेनी है करली ब्रेसेस, और यहाँ पर मैं दोनों वैल्यूज़ को रिटर्न करने वाला हूँ। देखिए नेम को भी और यहाँ पे कोर्स को भी। ये दोनों वही वैल्यूज़ हैं जो यूज़र जो है एज ए आर्गूमेंट यहाँ पे सेंड करेगा जब भी इस फंक्शन को कॉल करेगा। और इसके बाद मैं क्या करता हूँ, इस लाइन को तो रिमूव कर देता हूँ और यहाँ पर कंसोल के अंदर मैं इस फंक्शन को कॉल कर लेता हूँ स्टूडेंट। और यहाँ पर एज ए पैरामीटर मैं दो वैल्यूज़ भी भेजने वाला हूँ। ये दोनों वैल्यूज़ यही हैं, नेम और कोर्स। तो यहाँ पर मैं इसका नेम ले लेता हूँ, नेम और कोर्स। ये देखिए, तो ये दोनों वेरिएबल्स की वैल्यू को मैं यहाँ से सेंड कर रहा हूँ और यहाँ पर मैंने दो अलग से नेम लिए, नेम और कोर्स, ताकि आपको समझना आसान रहे। और इसी नेम को मैंने यहाँ पे यूज़ कर लिया और, और कोर्स को मैंने यहाँ पे यूज़ कर लिया। तो अब मैं आपको दिखा रहा हूँ कि es6 version के अंदर जब भी हम इस तरीके से ऑब्जेक्ट को रिटर्न करते हैं और इसको जब भी इस फंक्शन को कॉल करेंगे तो ये हमारे को एक ऑब्जेक्ट ही देगा। तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और ये देखिए हमारे को रिटर्न में मिल गया एक ऑब्जेक्ट जिसके अंदर दो कीज़ हैं, एक है नेम और एक कोर्स, और उसकी अलग अलग वैल्यूज़ भी आ रही हैं। आप यहाँ पे देख रहे हैं। और यहाँ पे जोन से वेरिएबल का नेम हमने लिए थे, नेम और कोर्स, उसी को उसने यहाँ पर प्रॉपर्टी बनाया। मैं इसी का एक एग्जांपल आपको और दिखाता हूँ। उसके केस में मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर ले लेता हूँ एक एफ नेम और इसी लाइन को डुप्लीकेट करके बना लेता हूँ एक एल नेम। अब जो मैंने फर्स्ट नेम और लास्ट नेम एक साथ ले रखे थे उनको मैं अलग अलग कर लेता हूँ। तो देखिए लास्ट नेम में आ गया मेरा सिर्फ बाबा और फर्स्ट नेम में आ गया याहू। अब मान लीजिए ये दोनों अलग अलग वेरिएबल्स हैं, तो अब यूज़र को भी यहाँ से दो अलग अलग वैल्यूज़ भेजनी है, एक है एफ नेम और एक है एल नेम, मतलब कि लास्ट नेम। तो जब भी यूज़र यहाँ से कॉल करेगा तो वो दो वैल्यूज़ भेजने वाला है, एक है एफ नेम की वैल्यू, तो मैंने वेरिएबल का नेम ले लिया एफ नेम, और एक है एल नेम। ये देखिए, और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, जो ये हमारा फंक्शन है यहाँ पर मैं एक अलग से वेरिएबल लेता हूँ फुल नेम से, और यहाँ पर जोन सा भी यूज़र जो है जब भी इस फंक्शन को कॉल करेगा ये दोनों वैल्यूज़ को भेजेगा, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम को, तो इस वेरिएबल के अंदर इन दोनों को मैं कॉन्कैट कर देता हूँ, मतलब कि इनको आपस में जोड़ देता हूँ। तो देखिए पहले मैंने ले लिया एफ नेम और कॉन्कैटिनेशन का साइन देके इन दोनों में स्पेस भी देता हूँ फर्स्ट नेम और लास्ट नेम में। तो यहाँ पर मैंने स्ट्रिंग के अंदर स्पेस दे दी है और यहाँ पे दूसरा वेरिएबल ले लिया एल नेम। ये देखिए ये दोनों जो वेरिएबल्स हैं एफ नेम और एल नेम, ये दोनों मेरे यही वाले वेरिएबल्स हैं। अब जब भी मैं यहाँ पर रिटर्न करूँगा फंक्शन को तो यहाँ पे मैं रिटर्न करूँगा फुल नेम। ये देखिए, तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और ये देखिए ये मेरा ऑब्जेक्ट रिटर्न हुआ है। इसमें जो नई की बन चुकी है उसका नाम है फुल नेम, क्योंकि हमारे वेरिएबल का नेम ही था फुल नेम, तो उसने ऑटोमेटिकली उसको एज ए प्रॉपर्टी बना दिया और उसकी वैल्यू दे दी yahoo baba. और इसके साथ में जो दूसरी प्रॉपर्टी है उसका नाम है कोर्स, उसके अंदर वैल्यू आ रही है बीटेक, जो बाहर से ही आ रही है, आप देख रहे हैं। ये वाली वैल्यू को मैंने यहाँ से सेंड किया और यही वैल्यू इसके अंदर यूज हो चुकी है। तो इस तरह आप देख सकते हैं कि es6 version के अंदर हम कोई एक ऐसा फंक्शन बना सकते हैं जो हमारे को ऑब्जेक्ट रिटर्न करेगा। और मान लीजिए अगर मैं जो ये एक ही ऑब्जेक्ट दिखा रहा है कोर्स और फुल नेम, मैं इनकी अलग अलग वैल्यू देखना चाहता हूँ तो उसको भी मैं देख सकता हूँ। तो उसके लिए देखिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं इसको यहाँ से कट कर लेता हूँ और इससे पहले यहाँ पर एक वेरिएबल बना देता हूँ और उसका नाम जैसे ले लेता हूँ एस, और इसके अंदर मैं यहाँ पर फंक्शन को कॉल कर लेता हूँ। ये देखिए अब एस जो है वो एक ऑब्जेक्ट बन जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जो रिटर्न होने वाली वैल्यू है वो एक ऑब्जेक्ट है। तो जब यहाँ पर एस के अंदर एक वैल्यू आएगी तो वो बन जाएगा ऑब्जेक्ट, मतलब कि उसकी डाटा टाइप ऑटोमेटिक कन्वर्ट हो जाएगी ऑब्जेक्ट में। और ऑब्जेक्ट की किसी भी एक सिंगल वैल्यू को अगर मुझे देखना हो तो यहाँ पर मैं क्या कर सकता हूँ, उसके लिए मेरे को ऑब्जेक्ट का नेम लिखना होता है और उसके साथ में डॉट लगाना है और यहाँ पर उसकी कौन सी प्रॉपर्टी को देखना है। तो देखिए यहाँ पर दो प्रॉपर्टीज हैं, कोर्स और फुल नेम। तो यहाँ पर मैं सिर्फ देख लेता हूँ फुल नेम। ये देखिए अब मैं ऊपर वाली लाइन को ऐसे रखता हूँ, मैं फाइल को सेव किए यहाँ पर, और ये देखिए हमारे पास एक सिंगल प्रॉपर्टी की वैल्यू आ चुकी है। और अगर मैं दूसरी वैल्यू को भी देखना चाहता हूँ वो भी देख सकता हूँ। तो दूसरा प्रॉपर्टी जो ये रिटर्न कर रहा है वो है कोर्स। तो देखिए मैं यहाँ पर फाइल को सेव किया और ये देखिए दोनों वैल्यूज मैं ऐसे देख सकता हूँ। तो ये लास्ट जो हमारा एग्जाम्पल था इसमें हमने देखा कि कैसे हम एक फंक्शन बना के एक ऑब्जेक्ट को रिटर्न कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, उसके लिए हमारे को यहाँ पे लगानी है करली ब्रेसेस, और जोन सी भी वेरिएबल को हम वैल्यू यहाँ से सेंड करेंगे वही बन जाएगी उसकी ऑटोमेटिकली प्रॉपर्टी। और उसकी अगर सिंगल वैल्यू को देखना है तो हम ऐसे ऑब्जेक्ट बना सकते हैं एक वेरिएबल को और उसकी वैल्यू को ऐसे असेस कर सकते हैं। होप सो आपको ये हमारा वीडियो ट्यूटोरियल अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए। अगर आप ऐसे ही रेगुलर अपडेट चाहते हैं तो हमारे चैनल yahoo baba को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.